हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले दो कंपनी से रिलेटेड। यस दोस्तों, देखा जाए तो दोनों कंपनी दिग्गज है, एक है एनबीएफसी एंड अगर हम लोग दूसरी बात करें तो बैंकिंग। सो इन दोनों कंपनी से रिलेटेड, जिसका नाम आप लोगों ने स्क्रीन के ऊपर भी देख लिया होगा, इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा हम लोगों को सवाल पूछे भी जा रहे हैं। यहाँ पे कमेंट सेक्शन में भी बातें आ रही थी एंड आज के दिन ड्यूरिंग, ड्यूरिंग द मार्केट भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली थी। सो एग्जैक्टली खबर क्या है, उसका जो इम्पैक्ट रहेगा वो क्या रहेगा, इसी के बारे में हम लोग सारी बातें यहाँ पे बोलने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करके रख लेना। सो दोस्तों, आज के दिन आप लोगों ने जरूर देखा होगा, ये है बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी में आप सभी लोगों को पता है बारह स्टॉक्स है एंड बैंक निफ्टी की मैं बात करूँ, आप देख सकते हैं फेडरल बैंक सबसे टॉप पे था। तो आखिर में अगर आप देखोगे तो कौन सी बैंक थी, तो यहाँ पे BANDHAN BANK थी। बाकी बैंक्स के हिसाब से अगर आप देखोगे तो BANDHAN BANK में जो गिरावट थी वो बहुत ही ज़्यादा बड़ी थी। मतलब ये देखिए, ये कितने point three four, point three six, point nine seven से गिरे हैं। बट BANDHAN BANK में हम लोग को बाकी बैंक निफ्टी अच्छा परफॉर्मेंस, मतलब हरे निशान में चल रही थी, तो लगभग ये प्रेशर क्रिएट करते हुए देखने को मिल रहा था। एंड वो भी रफली अगर मैं बोल दूँ तो तीन परसेंट के आसपास। सो ऑब्वियसली उससे जुड़ा हुआ कुछ तो एक सिंगल ही न्यूज़ भी रहेगा, तो उसी के बारे में हम लोग डिटेल बात यहाँ पे करने वाले हैं। सो इस केस में दो कंपनियां इन्वॉल्व है, जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया, एक है एनबीएफसी जिसका नाम है HDFC एंड दूसरी जो कंपनी है उसका नाम है BANDHAN BANK। जो इम्पैक्ट गिरा वो BANDHAN BANK के ऊपर ज़्यादा गिरते हुए देखने को मिला है, ना कि HDFC के ऊपर। सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो BANDHAN BANK में हम लोगों को अच्छी खासी यहाँ पे गिरावट यहाँ पे देखने को मिल रही है, लगभग तीन परसेंट के आसपास। एंड अगर आप चार्ट पैटर्न से भी अंदाज़ा लगाओगे, ये देखिए जैसे ही यहाँ पे हम लोग को चीज़ें देखने को मिली, मतलब एक न्यूज़ सामने आ गई जिसके चलते यहाँ पे हम लोग को गिरावट देखने को मिली, बट उसी कन्फ्यूजन को दूर करने की कोशिश मैं आपको करने वाला हूँ। सो एग्जैक्टली क्या हुआ है, सो दोस्तों आप सभी लोगों को मैं बताना चाहूँगा, HDFC तो बहुत बड़ी कंपनी है एंड अगर आप इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखोगे HDFC के, सो आप लोगों को यहाँ पे उनका इन्वेस्टमेंट एक कंपनी के ऊपर देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों ये सारी खबर हम लोग को शेयर होल्डिंग पैटर्न से यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो एग्जैक्टली मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल भी दिखाना चाहूँगा। हम लोग ओपन यहाँ पे टैब में आ जाते हैं, बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हैं। मेरे यहाँ पे आप देख सकते हैं बाय डिफॉल्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। आप लोगों को डिटेल में समझाने के लिए मैं कर रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैं नाम टाइप करूँगा BANDHAN BANK, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हो। यहाँ पे मैंने जैसे बंधन क्लियर टाइप कर लिया, दो स्टॉक्स आ गए। तो आप सेकंड वन यहाँ पे देख सकते हो BANDHAN BANK है, इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा। जैसे ही यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया, हम लोग यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। आप लोगों को ये सिखाना चाहूँगा थोड़ा सा, डायरेक्टली भी मैं कर सकता था बट उसमें कोई मज़ा नहीं है। आप देख सकते हैं नीचे जाएंगे तो ये देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक कर लेते हैं। जैसे मैंने क्लिक कर लिया, आप देख सकते हैं प्रमोटर के पास यहाँ पे फोर्टी परसेंट है एंड सब इन्फॉर्मेशन दिए। नीचे अगर आप लोग देखोगे तो एक एरो देखने को मिलता है, इसके ऊपर मैं क्लिक करना चाहूँगा। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक कर लिया, तो वापस BANDHAN BANK यहाँ पे देखने को मिल रहा है। हम लोग वापस नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ये देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न आ गया। सो इसमें अगर हम लोग डिटेल शेयर होल्डिंग पैटर्न में जाएंगे, सो यहाँ पे देख सकते हैं one two three four five, पाँच शेयर होल्डिंग पैटर्न है अलग अलग। अगर आपको प्रमोटर के बारे में पढ़ना है डिटेल तो फर्स्ट है। उसके बाद अगर आप लोगों को पढ़ना है यहाँ पे पब्लिक शेयर होल्डर मतलब पैटर्न, तो यहाँ पे हम लोगों को पढ़ना है। तो सेकंड इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ यहाँ पे, और जैसे ही यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया आप देख सकते हैं बहुत सारे शेयर होल्डर्स है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कौन कौन है इसमें, एफ पी एस भी है, कितने सारे एफ पी एस है, पाँच सौ दो एफ पी एस ने पैसा लगाया है। आप लोगों ने सुना होगा कैंप्स का नाम सुना होगा इन्वेस्टमेंट, तो उनके भी यहाँ पे कितने शेयर्स है देख लेना, ये नंबर ऑफ शेयर्स है। एंड उसी के चलते हम लोग अगर नीचे स्क्रॉल डाउन करें तो हम लोग को एक कंपनी मिलेगी। येस, आप देख सकते हैं यहाँ पे हम लोगों को H D F C housing development finance corporation H D F C, and आप देख सकते हैं इनके पास कितने शेयर्स है BANDHAN BANK के। ये रुपीज़ नहीं है, ये नंबर ऑफ शेयर्स है। इतना बड़ा स्टेक हम लोग को देखने को मिल रहा है। अगेन मैं रिपीट करना चाहूँगा, ये दोस्तों ये रुपीज़ नहीं, आपको लग रहा है कि ये सर रुपीज़ है तो ऐसा नहीं है दोस्तों। पंद्रह करोड़ या फिर आप बोल सकते हैं सोलह करोड़ शेयर्स है, नंबर ऑफ शेयर्स है, मल्टीप्लाई बाय फोर फोर्टी अगर आप करोगे तो इन्वेस्टमेंट आपके सामने आ जाएगी। सो दोस्तों अगर हम परसेंटेज वाइज बात करें, ये देखिए मैं साइड में यहाँ पे आ जाता हूँ, तो ये देखिए कितना है नाइन पॉइंट नाइन जीरो, मतलब BANDHAN BANK के हंड्रेड में से नाइन पॉइंट नाइन जीरो और वी कैन से दस परसेंट किसके पास है, HDFC के पास है। एंड यहाँ पे आज के दिन एक न्यूज़ सामने आ गई कि HDFC ये नाइन पॉइंट नाइन जीरो बेच रहा है BANDHAN BANK में। सो जैसे ही न्यूज़ सामने आई दोस्तों तो हम लोगों को एक गिरावट वाला माहौल देखने को मिला। बट मैं आपको बताना चाहूँगा HDFC ने ये बात बोली है कि ये अफवाह है करके, यहाँ पे कोई वो स्टेक अपना BANDHAN BANK में निकालने वाले नहीं है। एंड अफवाहों के चलते हम लोगों को आज BANDHAN BANK में प्रेशर क्रिएट होते हुए देखने को मिला। सो यही बात मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा। जो लोग पूछ रहे थे सर एग्जैक्टली समझ में नहीं आ रहा है ये HDFC का क्या संबंध है, तो दोस्तों ये संबंध है। एंड न्यूज़ ये किसी ने बता दी कि ये स्टेक बेच रहे करके। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा HDFC ने खुद बोला है ये अफवाह बात है, इसके ऊपर भरोसा मत रख लेना। हमारे पास जो नाइन पॉइंट नाइन जीरो का स्टेक है वो हम लोग इसको कंटिन्यू यहाँ पे करने वाले हैं। अभी फ्यूचर में क्या करेंगे मुझे पता नहीं, बट जो अभी फिलहाल का जो स्टेटमेंट है वो मैंने आपके सामने यहाँ पे रख दिया। एंड इसी के चलते BANDHAN BANK में हम लोगों को मतलब गिरावट देखने को मिली ये अफवाह, क्योंकि आप सब लोग पता है अफवाह दस गुना तेज़ी से भागती है, ओरिजिनल न्यूज़ बहुत ही स्लोली स्लोली जाएगी। क्योंकि अफवाह में कैसे होता है, डर भी होता है राइट, या फिर एक्साइटमेंट भी होती है, दोनों साइड होता है। एक्साइटमेंट रहेगा कि अरे ये दस का शेयर दस हज़ार होने वाला है, अफवाह है, सो लोग लालच में गिर जाएंगे। या फिर आप बोल सकते हो दस हज़ार का शेयर दस रुपये पे आने वाला है, लोग डर के मारे बेचेंगे। सो अफवाह बहुत ही तेज़ फैलती है। तो इसलिए कहना चाहूँगा ये दिखाना आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट था कि HDFC के पास जितने भी शेयर्स है वो फिलहाल तो उन्होंने कहा है कि हम लोग कोई भी यहाँ पे स्टेक सेल नहीं करने वाले, ये प्योर अफवाह है। सो दोस्तों इसी के चलते आप लोग कह सकते हैं HDFC का शेयर भी आज हम लोग को बिल्कुल भी कोई मूवमेंट नहीं, पॉइंट टू जीरो परसेंट ही आप लोग यहाँ पे ऐसा बोल सकते हो। एंड अगर हम लोग आज के दिन की बात करें HDFC की, तो थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ, फोर्टीन दिसंबर, सो सिक्सटी परसेंट की डिलीवरी आज भी हम लोग को उठाते हुए देखने को मिल रही है। देखिए ये अफवाह सच है झूठ है वॉटेवर, इसका HDFC को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा राइट, क्योंकि HDFC के पास पावर है, उनको रखना है बेचना है वो उनके पास है। फ़र्क किसको पड़ता? फ़र्क BANDHAN BANK को पड़ता, क्योंकि ऐसे बहुत सारे इन्वेस्टर है वो जस्ट because of HDFC का नाम है उन्होंने इतना बड़ा पैमाने के ऊपर इन्वेस्ट किया है, इसीलिए वो यहाँ पे BANDHAN BANK पे है। सो अगर कोई ऐसा बड़ा इन्वेस्टमेंट अगर विड्रॉ हो जाता है तो डेफिनेटली जो, जो लोग उस रीज़न के वजह से BANDHAN BANK में एंटर करे थे उन्होंने सबसे पहले यहाँ पे पैनिक में एग्जिट ली होगी, इतना हम लोग यहाँ पे ऊपर से अनुमान लगा सकते हैं। बट वापस कहना चाहूँगा, मैंने 3 से 4 बार रिपीट किया है, शायद से वीडियो क्लोज होते वक्त और 3 से 4 बार रिपीट हो जाए। फिलहाल ये न्यूज़ फेक है, ऐसा HDFC ने भी बोल दिया है। सो आप लोगों को कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, इतना मैं आपको बोल सकता हूँ। सो BANDHAN BANK की बात करें तो बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं सर ये बैंक कैसा है। सो अभी भी कहना चाहूँगा कि देखिए बैंक तो ख़राब नहीं है, बट अभी तक मतलब बोलते हैं ना वो एक बहुत बड़े कंसल्टेशन फेज में ही देखने को मिल रहे हैं। एंड बैंकिंग बिजनेस में ऑलरेडी बता चुका हूँ, मेरे पास जो 5-6 बैंक है उसमें मैं रहना पसंद करता हूँ एंड टॉप क्लास वाले बैंक है। इसका अर्थ ये नहीं होता है कि एक्सिस बैंक भी ख़राब हो गया, BANDHAN BANK भी ख़राब हो गया, राइट। हर एक का अपना अपना वजह होता है खरीदने के लिए, वरना सभी लोग एक ही शेयर में निवेश करते हैं, राइट। सो इतना मैं कह सकता हूँ, इस अफवाह के कारण आप लोगों ने अभी कोई टेंशन लेना नहीं चाहिए, ये अफवाह ही थी। एंड BANDHAN BANK इसका परिणाम क्या हो गया एक छोटा सा हम लोग देख लेते हैं शेयर होल्डिंग आज का। तो आप कह सकते हैं 28% की डिलीवरीज हम लोगों को यहाँ पे फिलहाल BANDHAN BANK में देखने को मिल रही है। सो आय आशा करता हूँ दोस्तों इससे रिलेटेड जितनी भी गड़बड़ी थी वो क्लियर अभी हो चुकी होगी। सर इसमें से कौन सा दो स्टॉक आप खरीदना, मतलब कौन सा वाला खरीदना पसंद करेंगे, तो मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ HDFC one of my favourite stock. मैं एक बार ये भी बोल चुका हूँ कि मुझे बजाज फाइनेंस, बजाज फाइनेंस बहुत तेज़ी से भागता है, बट उससे भी ज़्यादा मुझे HDFC पसंद आता है क्योंकि स्टेबलाइज है, बहुत ही बड़ी मतलब कंपनी है, मतलब HDFC के अंडर सब कुछ आता है, जैसे ऐसे हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं, राइट। बजाज फाइनेंस तूफान की तरह भागेगा वो तो है, बट HDFC एक बहुत ही मतलब बोलते हैं प्रोमिनेंट स्टॉक है, एकदम रेप्यूटेड कंपनी है। मतलब चाइना ने भी इसमें 1% स्टेक खरीदा, आप सभी लोगों को पता है, एंड तब से एफडीआई पॉलिसीज़ में भी बदलाव हो गए। सो इतना ही कह सकता हूँ मेरी तरफ से तो मैं HDFC में अभी भी मतलब लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना पसंद ही करूँगा। जैसे कि मैंने आपको बीच में ये 1700 पे भी था, आपको बताया था कि इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा, 10 साल में एक बार मौका मिलता है, खरीद लो करके। अगर आपको वो वाला वीडियो देखना है ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हो, अगर मिल गया तो मैं ज़रूर लिंक दे दूंगा। सो उसमें भी मैंने डिटेल में बताया था कि क्यों HDFC आप अगर आप चाहो तो सीरियसली आप देख सकते हो। सो वीडियो क्लोज करने से पहले अगेन पूरा कंक्लूजन में यही कहना चाहूँगा कि HDFC होल्ड करती है BANDHAN BANK में 9.90% स्टेक, एंड फिलहाल जो न्यूज़ थी कि वो बेचने वाले, तो ऐसा फिलहाल तो अफवाह ही है, ऐसे सामने न्यूज़ आ रही है। सो अभी फ्यूचर में वो बेचेंगे तो मुझे नहीं पता, मैं सिर्फ न्यूज़ कवर करने की कोशिश यहाँ पे कर रहा हूँ। तो इसलिए कहना चाहूँगा कोई भी न्यूज़ अगर सामने आती है तो डायरेक्टली उसके ऊपर भरोसा नहीं रखना चाहिए, क्योंकि बाजार मैक्सिमम फेक न्यूज़ के ऊपर ज़्यादा चलता है एंड ओरिजिनल न्यूज़ बहुत ही पीछे रहती है। सो इसलिए कहता हूँ कि बहुत ही संभाल कर रहना चाहिए। एंड अगर कोई भी पोजीशन अगर आपके पास रहती है तो 3 से 4 सोर्सेज से आप लोगों ने कंफर्म करना चाहिए एंड अकॉर्डिंगली आप लोगों ने डिसीजन लेना चाहिए। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, तो जरूर इसको लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी समझ में आएगा कि फिलहाल ये अफवाह थी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।